नमस्कार दोस्तों, RS designer stitching में आप सभी का स्वागत है। तो आज के वीडियो में sleeve design बनाना बताएंगे। तो देखिए लंबाई ली है हमने आठ इंच और तीन इंच लिया है। ये इस तरह से तीन इंच पर आर्म होल की गोलाई देते हुए इसे कट कर लेना है। इस वाली साइड से देखिए हमारा कट है, दो पार्ट इसके करने हैं। देखिए हमने ये दो पार्ट ही लिया है और लंबाई आठ इंच लेते हुए इस तरह से ले लिया है। सिंपल स्लीव कट कर ली है। अब हमें design k lia कट करना है। अस्तर और कपड़ा दोनों इस पर हमने जोड़ लिया है। ऊपर से आधा इंच छोड़ेंगे और साढ़े तीन इंच पर ये निशान किया और नीचे जो बचेगा वो पूरा रहेगा। तो ये साढ़े तीन इंच पर देखिए इस तरह से ये कट का निशान यहाँ पर करेंगे। इसकी चौड़ाई जब नीचे के design बनाएंगे तो और आएगी, इसलिए ज़्यादा चौड़ा यहाँ पर नहीं कट करना है। तो इस तरह देखिए कट कर लिया है। अब हमें पाइपिंग बनाने के लिए पट्टी लेनी है। तो ये पाइपिंग पट्टी ले लिया है। अब एक तरफ से मोड़ते हुए इस पर सिलाई लगा देंगे। फिर देखिए इस तरह से हमें पाइपिंग पहले बना लेनी है। तो इस तरह से पाइपिंग बना लिया है। जो दूसरा पार्ट है उस पर भी पाइपिंग हमें इस तरह से बनाकर तैयार कर लेनी है।